अब सिंभा की मा उस बुड़े सेर के पास जाती है, वो सेर किसी जानवर को खा रहा था, तभी ये कहती है कि तुम बहुत जादा सिकार कर रहे हो, ये ठीक नहीं है, सेर कहता है कि ये ही ठीक है, और अब तो तुमारा पती भी नहीं रहा, तुम मेरी रानी बन जाओ, और दोर मिलकर सिकार करेंगे लेकिन सिंबा की मा कहती है मुझे तुमारी रानी बनने का कोई भी सोक नहीं है तभी बुड़ा सेर गुस्टे से कहता है कि अपसे तुम सब को एंग भी जानवर खाने को नहीं मिलेगा पहले इन लकडबगे खाएंगी उसके बाद उसका बचा पुचा तुम लोग खाओगे और यहां ये लोग सिंबा को अपने सहर यानी की जंगल में लिकराते हैं यह जंगल सिंबा को बहुत ही पसंद आता है सिंबा यहां की जानवरों से मिलता है वो बहुत खुस था यहां की जानवर कीडे मगोडों को खा रहे थे और यहां सिंबा का परिवार वुका था उनी परिवार में एक और सेर थी उसका नाम नाला था यह सिंबा की बहुत अच्छी दोस्त थी और यह रात के समय लकड बगों का जूटा खाने जा रहे थी तभी वो छुप जाती है क्योंकि वहां पर लकड बगगी आ गए थे लेकिन वो सिगार की तलास में दूसरी तरफ निकल पड़ती है और यहां इस बोड़े सेर को सक होता है तभी वो देखने जाता है सिंबा की दोस्त नाला उपर चुप जूई थी तभी वो सेर उपर देखने जाता है लेकिन सही मोके पर वहां पर वही पक्षी आ जाता है